जय हिंद, मैं हूं अरुण कुमार और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल। मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं कृष्णा क्लासेस विद अरुण में। और आज का हमारा टॉपिक है most demanding topic of Indian geography, lakes of India, Bharat की प्रमुख झीलें, जिनको याद करना बहुत मुश्किल हो जाता है। कौन कौन से स्टेट स्टेट में कौन कौन सी झील है और उस झील की क्या प्रमुख बातें हैं। मेरे साथ आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए और इसको मैं आपके लिए बहुत ही आसानी से आसानी से आसान तरीके से मैप पर मैं आपको बताऊंगा। और लास्ट में आप देखेंगे कि आपको लगभग लगभग भारत की सभी झीलों के बारे में लोकेशन वाइज पता चल गया है। तो चलिए शुरू करते हैं भारत की प्रमुख झीलें, lakes of India. देखिए, सबसे पहले हम चलेंगे जम्मू कश्मीर। कहाँ चलेंगे? जम्मू कश्मीर। भारत का बहुत ही सुंदर, अच्छा और रमणीय प्रदेश है ये। बहुत से टूरिस्ट यहाँ घूमने के लिए आते रहते हैं। मैं भी गया हूँ घूमने के लिए और आशा करता हूँ कि आप भी गए होंगे। देखिए, ये है जम्मू कश्मीर जो मैंने ग्रीन कलर से बनाया है। तो इसकी जो प्रमुख झीलें हैं वह है वूलर झील, डल झील, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये तो सबको ही पता होंगी। वूलर झील, डल झील। इसके अलावा यहाँ पे अंचार झील, बेरीनाग, शेषनाग, नागिन, विशनसर, मानसर, गढ़सर और मानसबल, इतनी सारी झीलें हैं हमारी जम्मू कश्मीर में। अब देखिए, जितने भी नाग आपको दिख रहे हैं, ये तो आपको आपने अगर कोई और भी बुक में पढ़ा होगा या और वीडियो देखी होगी तो नाग नागिन वाली सारी झीलें जम्मू कश्मीर में ही आपको मिलेंगी। देखिए, बेरीनाग, शेषनाग, नागिन और नाग का विष विशनसर और नाग का सर मानसर। तो ये तो पक्का आपसे क्वेश्चन में नहीं पूछेगा। वूलर झील, डल झील, ये आपको पता ही है जम्मू कश्मीर में, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछेगा। एग्जाम में आती है अंचार झील। अंचार झील ये याद रखिए, आप जम्मू कश्मीर जा रहे हैं और अचार खा रहे हैं तो अचार झील जम्मू कश्मीर में है। गढ़सर झील मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गढ़, गढ़ का मतलब होता है जम्मू कश्मीर की भाषा में गढ़ का मतलब होता है मछली, मछली। गढ़ सर, और सर का मतलब होता है सरोवर, तो मछली का सरोवर गढ़सर, इसे मछलियों की झील भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट ये आती रहती है एग्जाम में, इसे मछलियों की झील भी कहते हैं। और एक मानसबल झील है, मानसबल, ये कश्मीर में जो झीलें हैं, यहाँ पे जो कश्मीर के राजा वगैरह रहते रहते थे पहले, वो यहाँ पे आते थे घूमने के लिए। इसे कश्मीर की झीलों का रत्न कहा जाता है, झीलों का रत्न, कश्मीर की झीलों का रत्न कहा जाता है। वूलर झील जो है ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर झील है, जैसा हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले आप उस वीडियो को देखिए जो हमने देखा है typesoflakes, झीलों के प्रकार। वूलर झील लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। वूलर झील के बारे में और क्या है कि झेलम नदी पर बनी हुई है। इधर से नदी आती है झेलम, बीच में लेक है और झेलम नदी आगे चली जाती है और यहीं पे बना बसा हुआ है शहर श्रीनगर। और ये एक tectonic lake का उदाहरण है वूलर झील। ये हम ऑलरेडी tectonic lake हम पढ़ चुके हैं, इसमें पढ़ चुके हैं कि वूलर झील tectonic lake का उदाहरण है। डल झील जिसमें शिकारा चलते हैं, आपने देखा होगा, बहुत ही कश्मीर की कली मूवी में एक गाना था जो डल झील में ही फिल्माया गया था। ये सेकंड लार्जेस्ट जम्मू कश्मीर की झील है, सबसे बड़ी जम्मू कश्मीर की झील वुलर झील ही है, जो कि फ्रेश वाटर की भारत की सबसे बड़ी झील है। डल झील सेकंड लार्जेस्ट जम्मू कश्मीर की है, उसे जिसे हम ये बहुत ही सुंदर है तो इसे हम कहते हैं फूलों की झील, लेक ऑफ फ्लावर। बाकी नाग वाली आपको याद हो ही गई हैं, बेरीनाग, शेषनाग, अनंतनाग भी है, नागिन, विसनसर, ये सांप से सांप, मानसर, गडसर। देखिए गडसर जो है ये इंपॉर्टेंट है, मछलियों की झील है। गडसर झील जम्मू कश्मीर में है। एक गड़ीसर झील भी है, गडी, ये गढ़ है वो गड़ीसर झील जैसलमेर राजस्थान में, तो गढ़ और गड़ीसर में कंफ्यूज नहीं होना। गडसर झील जम्मू कश्मीर में है। मानसबल झील भी जम्मू कश्मीर में है। एग्जाम में अगर मैं एग्जामिनर होता तो मैं आपसे पूछता अंचार झील, गडसर झील और मानसबल झील, यही मैं आपसे पूछता। बाकी वुलर डल आपको पता ही है और सारे नाग आपको पता ही है। आगे ये जो साइड में ऊपर हमें स्टेट दिख रहा है जो अभी अलग होके जम्मू कश्मीर से अलग होके बना है हमारा, इसका नाम है लेह लद्दाख। लेह लद्दाख में जो लेक होती है उसके नाम के आगे या पीछे सो लगा होता है, टी एस ओ सो। सो का मतलब ही तिब्बत की भाषा में झील होता है। तो देखिए जितने भी सो हैं सारे सो आपको मिलेंगे कहाँ, लेह लद्दाख में। इसको याद करना आसान है। पैंगोंग सो, अगर आपने देखी है मूवी थ्री इडियट, तो थ्री इडियट मूवी का जो सबसे लास्ट सीन है वो पैंगोंग सो लेक पर ही फिल्माया गया है। और पैंगोंग सो लेक अक्साई चीन और भारत दोनों में फैली हुई है। इसका पंद्रह परसेंट हिस्सा भारत और बाकी हिस्सा अक्साई चीन में है। Pangong Tso, Pangong Tso most important. Pangong Tso को हम सतरंगी झील भी कहते हैं, क्योंकि जब इसमें समुद्र का इसके पानी में जब सूर्य की किरणें आकर गिरती हैं तो इसका पानी सात रंग का दिखाई देता है, इसलिए हम पैंगोंग सो को सतरंगी झील भी कहते हैं। हाल ही में ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी, क्यों न्यूज़ में थी कमेंट करके बताइए। सो मिरीरी, इसे हम दर्पण झील भी कहते हैं। इसका पानी इतना साफ है कि इसमें आप अपना चेहरा देख सकते हैं, तो इसे हम दर्पण झील भी कहते हैं। सो मिरीरी, देखिए यहाँ पर भी सो लगा है, यहाँ पर भी सो लगा है, सो मतलब लेह लद्दाख, ठीक है। सोकर यहाँ भी सो लगा है, कयार सो यहाँ भी सो लगा है, कयागर सो, मीरपाल सो और रयूल झील। रयूल झील देखिए इसमें सो नहीं लगा है, ये अलग से है रयूल झील। और अगर मैं एग्जाम में एग्जामिनर होता और एक क्वेश्चन बनाता तो मैं आपसे रयूल झील ही पूछता। तो लद्दाख, लेह लद्दाख वाले क्षेत्र की कौन कौन सी झीलें हैं? पैंगोंग सो, सो मरीरी, सो कर, कयागर सो, मीरपल सो और रयूल झील। ये कहाँ पाई जाती हैं? ये पाई जाती हैं लेह लद्दाख में। वुलर झील, डल झील, गडसर झील, मानसबल झील, ये हैं जम्मू कश्मीर में। अंचार झील, बेरीनाग, शेषनाग, नागिन, विसनसर और मनसर, ये सब हैं जम्मू कश्मीर में। अब जम्मू कश्मीर से नीचे चलते हैं हम हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। देखिए उत्तराखंड में कोई झील है तो वहाँ ताल लगा होगा, उत्तराखंड में झील है तो ताल लगा होगा। देखिए माला ताल, सात ताल, देवताल, नैनीताल, राक्षस ताल, खुरपा ताल और नौगुछिया ताल। तो पक्का ये तो एग्जाम में पूछी नहीं जाने, पूछ एग्जाम में पूछी जाती है rupkund, क्योंकि यहाँ ताल नहीं लगा और आप इसको कुंड का नाम सुनते लगा जाते हो हरियाणा या पंजाब में, जबकि rupkund कहाँ है? rupkund झील उत्तराखंड में है, जिसे कंकाल का झील या रहस्यमय झील भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ हाल फिलहाल ही में बहुत सारे कंकाल मिले थे और ये रहस्य बना हुआ है कि इतने सारे कंकाल इस झील में कहाँ से आ गए, तो इसे कंकाल झील या रहस्यमय झील भी कहते हैं। बाकी सारे के सारे ताल कहाँ हैं जो पूछे पूछे भी जा सकते हैं। माला ताल, सात ताल, देवताल, नैनीताल, राकस ताल, खुरपा ताल और नौगुछिया ताल कहाँ है? उत्तराखंड में। लेकिन ऐसा नहीं कि सारे ताल उत्तराखंड में ही है, तीन ताल हिमाचल में भी है। देखिए सूरज ताल, चांद ताल और नाको ताल, यानी सूरज चांद नाको नहीं है उत्तराखंड में, सूरज चांद उत्तराखंड में नहीं है, ऐसे याद कर लीजिए। सूरज ताल, चांद ताल, नाको, नाको नहीं है, सूरज ताल, चांद ताल और उत्तराखंड में नहीं है। ये तीन ताल उत्तराखंड में नहीं है। उत्तराखंड में है माला ताल, सात ताल, देवताल, नैनीताल, राकस ताल, खुरपा ताल, नौकुचिया ताल, भीमताल भी है और rupkund. तीन ताल, सूरज ताल, चांद ताल, नाको ताल, अलग से याद करिए। सूरज चांद नहीं है उत्तराखंड में, सूरज ताल, चांद ताल, नाको ताल हिमाचल प्रदेश में है। सूरज ताल से निकलती है भागा नदी, चांद ताल से निकलती है चंद्रा नदी और दोनों मिलकर बन जाती है चेनाब नदी। एग्जामिनर यहाँ से पूछेगा पराशर झील, मोस्ट इंपोर्टेंट, पराशर झील। पराशर झील हिमाचल प्रदेश में है और इस पर एक तैरता हुआ भूखंड है। इस झील के ऊपर एक तैरता हुआ भूखंड है और उस भूखंड पे एक मंदिर है। और किसका मंदिर है? पराशर ऋषि का मंदिर है, इसीलिए इसका नाम पराशर झील है। पराशर ऋषि का मंदिर है उस तैरते हुए भूखंड पे, पराशर झील हिमाचल प्रदेश। गोविंद सागर झील हिमाचल प्रदेश। गोविंद सागर एक डैम है, कृत्रिम झील है, बताइए कौन सी नदी पे बनाया गया है? हिमाचल प्रदेश। और महाराणा प्रताप, अगर मैं एग्जाम में एग्जामिनर हूँ तो महाराणा प्रताप पूछूंगा, क्योंकि आप महाराणा प्रताप का नाम लेते ही चले जाएंगे कहाँ, राजस्थान की झील समझेंगे इसको, लेकिन महाराणा प्रताप झील हिमाचल प्रदेश में है। तो एग्जाम में एग्जामिनर भी ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा घुमा फिरा के, जहाँ आपको डाउट आएगा। फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। उत्तराखंड चलते हैं। मालाताल, सातताल, देवताल, नैनीताल, राकसताल, खुरपाताल, नौकुचिया ताल, सारे ताल उत्तराखंड। और rupkund जिसे हम रहस्यमय झील या कंकाल झील भी कहते हैं, उत्तराखंड, इंपॉर्टेंट। अब हम चलते हैं हिमाचल प्रदेश। सूरज सूरज चांद नाको, सूरज चांद नहीं है उत्तराखंड में, नहीं सूरज ताल, चांद ताल, नाको ताल हिमाचल प्रदेश में है। पराशर झील, गोविंद सागर, महाराणा प्रताप सागर जल, महाराणा प्रताप सागर, महाराणा प्रताप झील कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है। और यहाँ पे एक छोटा सा यूनियन टेरिटरी है चंडीगढ़, और उस चंडीगढ़ में एक बहुत ही खूबसूरत झील है सुखना झील, जिसमें I think आप गए होंगे तो आपने बोटिंग ज़रूर की होगी। अगर आप चंडीगढ़ गए हैं तो सुखना झील तो गए ही होंगे। सुखना झील चंडीगढ़। अब चंडीगढ़ से होते हुए चलते हैं पूर्वोत्तर भारत में।
देखिए ये हमारा पूर्वोत्तर भारत, ये हमारी सेवन सिस्टर्स। इन सेवन सिस्टर में सबसे पहले हम चलेंगे यहाँ पे। यहाँ पे एक प्यारा सा राज्य है मनोहर मनोर मनोरम प्रदेश जिसका नाम है मणिपुर। और इस मणिपुर में एक मोस्ट इम्पोर्टेंट झील है लोकटक झील। लोकटक झील most important exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है लोकटक झील। क्यों? क्योंकि इस झील के अंदर तैरते हुए द्वीप पाए जाते हैं। छोटे छोटे द्वीप घास के जो द्वीप मिट्टी में बन गए हैं वो तैरते रहते हैं, फ्लोटिंग आइलैंड्स हैं। और दुनिया की ऐसी अकेली झील है जिसमें फ्लोटिंग आइलैंड का नेशनल पार्क है, तैरता हुआ नेशनल पार्क है। तो पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है लोकटक झील मणिपुर में। तैरता हुआ नेशनल पार्क है इस झील में जिसका नाम है कोबुल लामजाओ। दुनिया का अकेला तैरता हुआ national park Keibul Lamjao national park, Loktak झील मणिपुर। और एक संगई हिरण होता है, उस संगई हिरण का ये एकमात्र प्राकृतिक आवास है कौन? लोकटक झील मणिपुर। इसमें जो आइलैंड है वहीं पे संग, संगई हिरण पाया जाता है। और अपनी जैव विविधता के कारण, बायोडाइवर्सिटी के कारण इसे हम कहते हैं मणिपुर की जीवन रेखा। देखिए आप अभी तक आपने सुना होगा कि नदियों को जीवन रेखा कहा जाता है, लेकिन यहाँ पे एक झील को भी जीवन रेखा कहा जा रहा है। क्यों? अपनी बायोडाइवर्सिटी के कारण मणिपुर की जीवन रेखा कहा जा रहा है लोकटक झील को। लोकटक झील मणिपुर, लोकटक झील मणिपुर। और जो द्वीप इसके ऊपर तैरते रहते हैं उन द्वीपों को हम फूमडिस कहते हैं। क्या कहते हैं? फूमडिस। ये भी एग्जाम में पूछा गया है। जो द्वीप आइलैंड इस लेक के ऊपर तैरते रहते हैं, फ्लोटिंग आइलैंड है, उनका नाम है फूमडिस। लोकटक झील मणिपुर में है, पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तैरता हुआ नेशनल पार्क है विश्व, विश्व का इकलौता यहाँ पे, इसका नाम है कैबुल लामजाओ। ये हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं अब तक। संगई हिरण का प्राकृतिक आवास है और जैव विविधता के कारण इसे मणिपुर की जीवन रेखा भी कहा जाता है। ये हमारा मिजोरम है और मिजोरम में एक इम्पोर्टेंट झील है उमियम झील में, सॉरी ये हमारा मेघालय है, मिजोरम नीचे है। मेघालय में हमारी एक इंपॉर्टेंट लेक है उमियम लेक मेघालय, ये भी एग्जाम में आती है उमियम लेक मेघालय। देखिए यहाँ पे बहुत सारी लेक होंगी, लेकिन मैंने वही लेक यहाँ पे बताई है जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट और पूछी जाती रही हैं। उमियम लेक मेघालय याद रखिएगा। यहाँ पे है मिजोरम, और मिजोरम में कौन सी झील है? पाला झील, पाला झील मिजोरम, उमियम झील मेघालय। और ये हमारा है असम, ये असम है, ये ऊपर बन गया अरुणाचल प्रदेश बन गया है, ये अरुणाचल प्रदेश नहीं असम वाली झीलें हैं, अरुणाचल प्रदेश वाले क्षेत्र में बन गया है, तो आप इसको असम वाले क्षेत्र में समझ लीजिए। चपनाला झील और चदुम्बी झील ये असम वाले क्षेत्र में यहाँ पे है, पेन से बता देते हैं, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है दोनों झीलें। ये चपनाला झील और चदुम्बी झील दोनों असम में है, यहाँ पे है चपनाला झील, चदुम्बी झील, ये भी एग्जाम में आती है। चपनाला कई बार आती है, चपनाला झील, चदुम्बी झील आसाम में है। इधर हमारा सिक्किम है, और सिक्किम में कौन सी झील है बताइए? चोलामू झील, जहाँ से निकलती है तिस्ता नदी, और जो कि सबसे ज़्यादा हाइट पे हाईएस्ट लेक of India भी है चोलामू झील। और दूसरी हाईएस्ट लेक ऑफ झील, हाईएस्ट लेक of India कौन सी है? गोरू डोगमार झील, जो भी सिक्किम में है, गोरू डोगमार झील, गोरू डोगमार झील जो कि इस चोलामू झील से 300 फीट की कम हाइट पे है।
एक बार रिवीजन करते हैं। मणिपुर में है लोकटक झील, आसाम में है चपनाला झील और चदुम्बी झील, मिजोरम में है पाला झील, मेघालय में है उमियम झील, सिक्किम में है चुलामू झील और गुरु डोगमार झील। अब हम चलते हैं राजस्थान। देखिए राजस्थान में बहुत सारी झील हैं और राजस्थान में जो झीलें हैं वायु अपरदन द्वारा निर्मित झीलें हैं। वायु ने, हवा ने ज़मीन को थोड़ा गहरा कर दिया है, अपरदन के कारण तेज़ हवा चली और छिछली झीलें हैं, ज़्यादा गहरी नहीं है। तो देखिए ऊपर वाली तीन जो है ये खारे पानी की झीलें हैं, सांबर झील, लूण करणसल झील और पचपदरा झील। लूण का मतलब ही नमक होता है, सांबर का मतलब भी नमक होता है। सांबर झील, सांबर झील क्या है? Largest inland salt water lake of India, Bharat की सबसे बड़ी इनलैंड खारे पानी की झील है। इनलैंड ज़मीन के अंदर, जयपुर के पास है सांबर झील, लूण करणसल झील और पचपदरा झील। ये, ये ऊपर वाली तीनों खारे पानी की झील है। नक्की झील मीठे पानी की झील है। नक्की झील इसमें बर्फ़ भी जमता है। ये कहाँ पे है? ये जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है गुरु शिखर माउंट आबू में, वहाँ पे ये झील है नक्की झील और इसमें बर्फ़ भी जम जाता है। नक्की झील, राजसमंद झील, बाल संबंध झील और जयसमंद झील। राजस्थान, देखिए राजस्थान वाले संबंध अच्छे रखते हैं, तो तीन झीलें संबंध वाली, तीनों के तीनों संबंध हमारे राजस्थान से अच्छे हैं, ऐसा समझ लीजिए। तो ये तीनों संबंध कहाँ हैं? राजस्थान में। राजसमंद, बाल संबंध, जयसमंद। नक्की मैंने आपको बता दिया, ये माउंट आबू में यहाँ बर्फ़ भी जम जाती है। जयसमंद झील जो है वो सेकंड लार्जेस्ट artificial lake है। सबसे बड़ी artificial lake कौन सी थी? मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया है, आप मुझे कमेंट करके बताइए सबसे बड़ी भारत की artificial lake कौन सी है। Second largest artificial lake Jaisamand झील राजस्थान में है। पुष्कर झील जहाँ ब्रह्मा जी का इकलौता मंदिर है, आपको पता ही होगा, पुष्कर झील अजमेर के पास राजस्थान में है, पुष्कर नामक जगह पे। और उदयपुर जिसे झीलों की नगरी भी कहा जाता है, उदयपुर में जो झीलें हैं फतेह सागर और पिचोला, लेक पिचोला। अगर आप उदयपुर घूमने गए हैं तो लेक पिचोला में आपने बोटिंग अवश्य की होगी और पिचोला के बगल में ही फतेह सागर है। अगर आप उदयपुर विजिट किए हैं, नहीं किए तो कीजिए और पिचोला झील में बोटिंग जाके कीजिए। यहाँ पे बहुत सारी मूवी की शूटिंग शूटिंग भी चलती रहती है लेक पिचोला में, इसके अंदर आइलैंड्स भी हैं। देखिए फिर से रिवीजन करते हैं हम, राजस्थान चलते हैं। राजस्थान में सांबर झील, लूण करणसल झील, पचपदरा झील, नक्की झील, तीनों संबंध, राजसमंद झील, बाल संबंध झील, जयसमंद झील, उसके बाद पुष्कर, फतेह सागर और पिचोला, ये राजस्थान की झीलें हैं। ये तीनों खारे पानी की झीलें हैं। जयसमंद झील सेकंड लार्जेस्ट artificial lake है। फतेह सागर और लेक पिचोला उदयपुर में है। पुष्कर झील जहाँ पे ब्रह्मा जी का अकेला मंदिर है, इकलौता मंदिर है। ये राजस्थान की झीलें हैं। राजस्थान के नीचे चलते हैं गुजरात। गुजरात में दो झीलें हैं, नल सरोवर और सरदार सरोवर। सरदार सरोवर वहाँ पे कौन सी नदी पे बना है, कौन सा डैम है, कमेंट करके बताइए। नल सरोवर, सरदार सरोवर दोनों सरोवर गुजरात में हैं। और हरियाणा चलते हैं ऊपर, हरियाणा में कर्णताल और ब्रह्मा सरोवर है। कर्णताल जहाँ पे कर्ण से तपस्या करते थे और सूर्य भगवान ने कर्ण से उनका कवच मान लिया, मांग लिया था। अगर आपने महाभारत देखी है तो महाभारत की कथा के अनुसार जो सूर्य भगवान ने कर्ण से, सूर्य भगवान ने नहीं, किसने कर्ण से उनका कवच मांगा था? इंद्र देवता ने। I think मैं I am sure नहीं हूँ, आप कमेंट करके बताइए। तो कर्णताल और ब्रह्म सरोवर, कर्णताल और ब्रह्म सरोवर सरोवर हरियाणा में है। नल सरोवर गुजरात सरोवर गुजरात में है। उसके बाद हम चलते हैं साउथ इंडिया, और साउथ इंडिया में सबसे ऊपर उत्तर प्रदेश देख लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश में दो झीलें हैं, रामगढ़ ताल गोरखपुर और फुल्लर झील। फुल्लर झील से कौन सी नदी का उद्गम होता है कमेंट में बताइए। फुल्लर झील पीलीभीत जिला उत्तर प्रदेश में है और रामगढ़ ताल गोरखपुर में है। ये दो झीलें उत्तर प्रदेश की हैं। ये मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में झील है उसका नाम है भोजताल। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। मध्य प्रदेश में है भोजताल, उत्तर प्रदेश में रामगढ़ ताल और फुल्लर झील। अब देखिए ताल देख के आप उत्तराखंड में मत पहुंच जाइएगा। भोजताल मध्य प्रदेश में है, रामगढ़ ताल उत्तर प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में मैंने आपको बताया था जो हमारा कोई उल्का पिंड गिरा था, कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि उल्का पिंड गिरा और उसके से गहरा गड्ढा हो गया है, एस्ट्रॉइड कोलिजम के कारण एक गहरा गड्ढा हुआ, उसमें पानी भर गया। वो लोनार झील महाराष्ट्र में है। और कुछ बोलते हैं कि हमारी ज्वालामुखी झील है लोनार झील। कहाँ है? महाराष्ट्र में लोनार झील। ये गोवा, गोवा में हमारी एक झील है कोरम्बोलिन, कोरम्बोलिन झील गोवा में है, कोरम्बोलिन झील गोया गोवा में है। ये है हमारा केरला। तो देखिए केरला में बहुत सारी झीलें हैं, मोस्ट कुछ इंपॉर्टेंट हम पढ़ लेते हैं। वेम्बनाड झील जो भारत की सबसे लंबी झील है, जिसे हम जो एक lagoon है, और lagoon को हम कहते हैं kayal केरल की भाषा में। वेम्बनाड झील है। अष्टमुडी, इसके आठ मुख हैं तो अष्टमुडी झील। पेरियार झील, पेरियार झील kayal नहीं है, पेरियार नदी पर बनी हुई है, मीठे पानी की झील है। इसके इसके अलावा सस्थाम कोट्टा और वैली झील। सस्थाम कोट्टा को हम queen of lake, queen of lake झीलों की रानी भी कहते हैं। किसको? सस्थाम कोट्टा को। वैली झील, पेरियार झील, अष्टमुडी झील और vembnad झील केरला की झीलें हैं। vembnad झील, अष्टमुडी झील और पेरियार झील, ये तो एग्जाम में तीनों आती रहती हैं। पेरियार मीठे पानी की झील है। पेरियार एक kayal या kayal या lagoon नहीं है, ऊपर वाली दोनों lagoon है। vembnad झील भारत का सबसे लंबी झील है। उड़ीसा चलते हैं। उड़ीसा में चिल्का झील भारत की सबसे बड़ी झील, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, भारत का सबसे बड़ा lagoon. और उड़ीसा में दो और झीलें याद रखिए, विक्टोरिया झील और कंजिया झील। विक्टोरिया और कंजिया झील, चिल्का झील, विक्टोरिया झील, कंजिया झील उड़ीसा में है। यह हमारा तेलंगाना, और तेलंगाना में कौन कौन सी झीलें देखिए, हिमायत सागर, हुसैन सागर और उस्मान सागर। ये ये artificial lake हैं। हुसैन सागर और उस्मान सागर हैदराबाद के पास artificial lake हैं। तेलंगाना में हमारी कौन, तेलंगाना में कौन कौन सी लेक हैं हमारी? हिमायत सागर, हुसैन सागर और उस्मान सागर। ये सागर सारे हमारे तेलंगाना में हैं। आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील इंपॉर्टेंट है। पुलिकट भी एक क्या है? ब्रैकिश वाटर लेक है, second largest brackish water lake है, और ये भी एक lagoon है। ब्रैकिश मतलब खारे पानी की झील। और पुलिकट झील के बगल में ही श्रीहरिकोटा बना हुआ है। श्रीहरिकोटा को समुद्र समुद्र और पुलिकट झील के बीच में ही श्रीहरिकोटा आइलैंड है।
पुलिकट झील तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पे पाई जाती है। यहाँ पे पुलिकट झील खारे पानी की झील है, सेकंड लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर झील है। उसके अलावा कोल्लूर, कोल्लूर झील, कोल्लूर झील कहाँ है? ये कृष्णा और गोदावरी का डेल्टा जो है वहाँ पे है और फ्रेश वाटर लेक है और डेल्टाई लेक है। भारत की जो डेल्टाई लेक मैंने पढ़ाई थी उसका एग्जाम्पल में भी मैंने आपको कोल्लूरू झील बताया था, एग्जाम में आता रहता है कोल्लूरू झील। देखिए पुलिकट झील तमिलनाडु में भी पूछ सकता है, आंध्र प्रदेश में भी पूछ सकता है, दोनों में है, तो जो ऑप्शन रहेगा क्वेश्चन के नीचे उसमें टिक कर दीजिएगा। कोल्लूरू झील जो है वो हमारी आंध्र प्रदेश में ही है, कोल्लूरू झील आंध्र प्रदेश में ही है, कृष्णा गोदावरी के डेल्टा पे फ्रेश वाटर लेक है। नीचे हमारा तमिलनाडु, तमिलनाडु में हमारी चेम्बरबक्कम, चेम्बरबक्कम चेन्नई में है, तमिलनाडु चेन्नई में है कौन सी? चेम्बरबक्कम झील। और कोडाई कनाल, एक, एक कोडाई कनाल एक artificial lake है, बहुत से ये टूरिस्ट प्लेस भी है कोडाई कनाल, यहाँ बहुत से टूरिस्ट जाते हैं, बड़ा फेमस जगह है कोडाई कनाल, आप गए होंगे तो। कोडाई कनाल एक artificial lake है और चेम्बरबक्कम चेन्नई में है, तमिलनाडु में, यहाँ पे चेम्बरबक्कम। रिवीजन कर लेते हैं हम। भोजताल मध्य प्रदेश, रामगढ़ ताल वुलर झील उत्तर प्रदेश, उड़ीसा में चिल्का विक्टोरिया कंजिया झील, आंध्र प्रदेश में पुलिकट कोल्लूरू झील, तेलंगाना में हिमायत सागर हुसैन सागर उस्मान झील, तमिलनाडु में चेम्बरबक्कम कोडाई कनल झील, गोवा में कोरम्बोलिन झील, महाराष्ट्र में लोनार झील, केरला में वेम्बनाड अष्टमुडी पेरियार झील और सस्थाम कोट्टा एंड वैली झील ये केरला में है। हम क्वेश्चन देखेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा lagoon नहीं है? देखिए कौन सा lagoon नहीं है, बताइए कौन सा lagoon नहीं है। चिल्का झील lagoon है, पुलिकट झील, चिल्का झील उड़ीसा lagoon है, सबसे बड़ा lagoon है। पुलिकट झील सेकंड लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर झील आंध्र प्रदेश, ये भी एक lagoon है। अष्टमुडी झील जिसके आठ मुख है केरला में, ये भी एक lagoon है। और मैंने बताया था पेरियार झील मीठे पानी की झील है जो कि एक lagoon नहीं है। पेरियार नदी भी आपने सुना होगा, पेरियार नदी केरला की, वहीं पे ये झील है पेरियार झील। चिल्का झील जहाँ स्थित है वह है, देखिए कौन सा तट है, उड़ीसा, उड़ीसा में कौन सा तट आएगा? उत्तरी सरकार तट आएगा उड़ीसा में। बहुत सिंपल सी बात है, आपको पता है कौन से स्टेट में कौन सा तट आता है, नहीं पता है तो आप मेरी जो साउथ इंडिया पे हमने भूगोल बनाई है, साउथ इंडिया पे जो वीडियो बनाई है वो देखिए, उत्तरी सरकार तट पे है चिल्का झील उड़ीसा में। निम्नलिखित में से कौन दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? दो राज्यों में कौन सी झील है? देखिए दो राज्यों में कौन सी झील है? चिल्का झील केवल उड़ीसा में है, लोनार झील महाराष्ट्र में है, कोल्लूरू झील आंध्र प्रदेश में है, गोदावरी और कृष्णा के डेल्टा पे। पुलिकट झील एक ऐसी झील है जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों में है, मैंने आपको बताया था दो स्टेट में फैली हुई है pulikat lake. तो इसका आंसर है, इसका सही उत्तर है pulikat lake. आगे चलिए, हम सही जा रहे हैं, हाँ बिल्कुल सही जा रहे हैं। निम्न में से कौन सही सुमेलित है? कौन सा सही सुमेलित है? देखिए लोनार झील, लोनार झील गलत है, लोनार झील मध्य प्रदेश में नहीं है। मध्य प्रदेश में कौन सी झील है बताइए? मध्य प्रदेश में है भोजताल। तो लोनार कहाँ है? लोनार महाराष्ट्र में है। नक्की झील, नक्की झील गुजरात में नहीं है, गुजरात में सरदार सरोवर है। नक्की झील कहाँ है? नक्की झील हमारी माउंट आबू राजस्थान में है। कोल्लूरू, कोल्लूरू हमारा आंध्र प्रदेश में बिल्कुल सही है, तो हमारा उत्तर सी हो गया। पुलिकट, पुलिकट हमारी आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पे पाई जाती है, केरला में नहीं है। तो जो को, कौन सी सही सुमेलित है? कोल्लूरू आंध्र प्रदेश सही सुमेलित है। सूची एक से सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट के सही उत्तर चुनिए। अब देखिए हमें सारी जरूरी नहीं सारी पता हो, लेकिन हम मेथड ऑफ एलिमिनेशन अपनाएंगे। अष्टमुडी झील मैंने बताया था जिसके आठ मुख हैं वो केरला में है, यानी पहले के साथ दो आएगा, पहले के साथ ए के साथ टू, देखिए ए के साथ टू केवल बी में है तो हमारा बी सही हो गया। देखिए हमें एक ही झील का नाम अभी पता चला है और हमने अपना आंसर सही कर लिया है। इसका आंसर बी है क्योंकि अष्टमुडी केरला में है, तीन हमें पता भी नहीं है। इसे कहते हैं मेथड ऑफ एलिमिनेशन। ऐसे ही क्वेश्चन को करना है। अष्टमुडी केरला में है, उसके बाद हमें पुलिकट भी पता है। पुलिकट कहाँ है बताइए? पुलिकट है हमारी तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पे है, तमिलनाडु दिया गया तो बी के साथ तीन जाएगा। देखिए बी के साथ तीन जा रहा है। rupkund, rupkund मैंने आपको बताया था उत्तराखंड में है। रहस्यमय झील भी इसको बोलते हैं, सी के साथ चार जा रहा है। और सूरज कुंड हमें पता नहीं है, छोड़ दीजिए क्योंकि हमारा ऑलरेडी हमें आंसर पता चल चुका है। लेकिन यहाँ सूरज कुंड हरियाणा में है, सूरज कुंड हरियाणा में है, तो हमारा इसका आंसर हो गया B by method of elimination. निम्नलिखित में से कौन सी एक कृत्रिम झील है? देखिए नैनीताल कैसी झील है बताइए। अगर आपने इससे पहली वाली मेरी वीडियो देखी है typesoflakes, झीलों के प्रकार, नहीं देखी तो पहले जाके देख लीजिए, उसमें मैंने डिटेल से बताया झीलों के कौन कौन से प्रकार होते हैं। नैनीताल उत्तराखंड की जो झील है ये एक हिमानी लेक है, हिमानी लेक है। कोल्लूरू, कोल्लूरू आंध्र प्रदेश की जो लेक है ये एक डेल्टाई झील है। रेणुका हिमाचल प्रदेश में जो झील है ये भी एक हिमानी हिमनद द्वारा निर्मित झील है। और कोड़ाई कनाल तमिलनाडु की जो एक टूरिस्ट प्लेस भी है, एक कृत्रिम झील है, मैंने आपको वीडियो में बताया। कोड़ाई कनाल तमिलनाडु में कृत्रिम झील है, वही इसने पूछा है, कृत्रिम झील तमिलनाडु। तो इसके साथ ही हमारी वीडियो में वीडियो यहाँ पे दी एंड होती है। I hope आपको भारत की झीलों के बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त हो गई है, फिफ्टी परसेंट याद भी हो गई होंगी। बाकी एक बार फिर से आप वीडियो देखिए, बाकी जो बची हैं वो भी याद हो जाएंगी। अगला वीडियो हम बनाएंगे भारत के झरनों के ऊपर। तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।